Hello everyone, myself Fasis Kumar और स्वागत करते हैं आज की इस वीडियो में तो आज हम लोग Class 6 का 5th chapter complete करने वाले हैं जो कि है Separation of Substance तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग ये chapter को line by line पुरा अच्छे से complete करेंगे तो हम लोग सुरू करते हैं Separation of Substance मतलब कोई भी Substance को कैसे हम लोग separate करें अलग-अलग करें ठेक तो हम लोग देखते हैं कि there are many instances where we notice a substance being separated from mixture तो हम लोग बहुत सारा ची केस में देखते हैं कि जो अधिकतर substance होता है वो mixture के form में होता है तो हम लोग उसको क्या करते हैं Separate करते हैं एक दूसरे को जैसे कि example दियाओ टी लीप्स अर सेपरेटेड फ्रॉम दा लिक्वीड विध अस्टेनर तो टी लीप्स को क्या चीज़ से एक छकनी से मतलब क्या करते हैं इस्टेनर से हम लोग अलग करते हैं इसमें देखे सेपरेटिंग टी लीप्स विध अस्टेनर के help से क्या कर रहे हैं टी लीप्स को सेपरेट कर रहे हैं तो इसी तरह से करते हैं ग्रेन को इसका डाली से क्या चिया लग करते लिंद कींटो नुड़र को इस nasıl पर गौत क्वियां तर्म किया जाता है मतलब बदल जाता है as we learned in chapter third हम लोग chapter third में क्या पढ़ए we gain cotton to separate seeds from the fiber तो हम लोग क्या करते थे cotton cotton में उसका seed होता था उसको अलग करते थे perhaps you might have eaten salted डालिया और पोहा पोहा वेगर आप अगर खाया होंगे, if you found that it had chillies in it, अगर उसमें क्या आ रहता था, मिर्चाव अगर आ रहता था, तो इसको हम लोग क्या करते थे, अलग कर देते थे, have carefully taken them out before eating, खाने सपहले उसको अलग कर देते थे, उसके बाद दिया हुआ है, suppose you are given a basket, अगर आपको एक बास्केट दिया जा इन a separate container है, अलग-अलग कर दिजिएगा, एक अलग container में, seems easy, यह तो आसान दिखा, ठीक है, but what if the materials we want to separate are much smaller, अगर कोई चीज को separate करना चाहते है, वो बहुत एकदम छोटा-छोटा है, तो उस case में हम लोग क्या करेंगे, then mango और guava, imagine if you are given a glass of sand with salt mix, अगर एक ग्लास में आपक है, जिसमें की नमक mix है, और आपको अवालक करने के लिए बूल जाए, तो क्या, यह तो एकदम impossible वाला काम हो गया, हो गया ना, impossible even to think of separating salt from this mixture by picking or grains of sand by hand, अगर हाथ से इसको separate करना चाहे, तो नहीं न कर पाएंगे, but why we need to separate substance, तो हम लोग का जरूरत क्यों पढ़ता है, कोई भ यही सब चीज के बारे में हम लोग अभी इस chapter में पढ़ने वाले हैं, चलिए देखते हैं, इसमें एक activity दिया हुआ है, activity क्या है, कि table 5.1 में कुछ-कुछ processes दिया हुआ है, separation का, the purpose of separation and the way separated components are used, तो table 5.1 में दिया हुआ है, कुछ-कुछ process का नाम, और the purpose, उसका क्या मकसद होत है, separate करने का ठीक है, और column 2 and 3 respectively, however, the information given in column 2 and 3 is jumped up, इसमें देखिए, column में दिया हुआ है, separation purpose, separate stone from rice, rice से stone को हम लोग क्यो separate करते हैं, to separate two different useful components, तो stone सब अगर खाने में मिल जाएगा, तो दिक्कत हो जाएगा ना, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, we throw away the solid components, इसके बाद churning milk to obtain butter, to remove non, तो milk को butter में बनाने हम क्या करते हैं, हम लोग, जो non useful components होता है, उसको क्या करते हैं, निकाल देते हैं, we throw away impurities, तो जो उसमें impurities रहता हैं, उसको fake देते हैं, इसी type से separate leaves, leaves को क्यो उटाते हैं, we use both components, देखिए, process with its purpose and the way separated of components are used, we see that before we use a substance, जब हम लोग कोई भी substance को use करते हैं, we need to separate harmful, non useful substance, तो जो चीज useful नहीं है, या फिर कोई चीज अगर harmful है, उसको हम लोग क्या चीज करने का ज़रूरत पड़ता है, उसको हटा देने का, sometimes we separate even useful components, if we need to use them separately, अगर कभी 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 कोई चीज का मतलब अलग से अगर उसका ज़रूरत है, तो भी हम लोग उस चीज को separate कर देते हैं, the substance to be separated may be particles of different size, अलग-अलग size का हो सकता है, अलग-अलग material हो सकता है, इस में भी solid, liquid, या फिर gas भी हो सकता है, इसको separate करना है, so how do we separate, हम लोग कैसे separate करेंगे, substance mixed together, if they have so many different properties, अगर इसका अलग-अलग properties है, तो कैसे separate करेंगे, यही सब इस चेप्टर में भी हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो हम लोग का जो first topic है, 5.1 देखिए, methods of separation, मतलब separate करने का method, we will discuss some simple methods of separating substance that are mixed together, तो हम लोग क्या discuss करेंगे, कुछ-कुछ simple method, कोई भी substance को separate करने का ठीक, you may come across some of these methods being used day-to-day activities, तो इसमें आप को यह भी पता चलेगा, कुछ-कुछ method का हम लोग day-to-day activity में पहले ही use कर चुके हैं, तो सबसे पहला है hand picking, hand picking में क्या करते हैं, bring a packet of grain purchased from soap to the classroom, एक packet कोई भी अना आज वगेरा को लाओ और classroom में, जिसको separate करना है, now spread the grain on a sheet of paper, एक sheet of paper में रख देने के लिए बोल रहा है, do you find one kind of grain on the sheet, उसमें कुछ-कुछ अलग टाइप का भी grain होता है, तो इसी को separate करने के लिए hand picking का यूज़ करते हैं, are the piece of stone, क्या उसमें stone या फिर गूसा वगेरा है, तो उसको now remove with your hand, जब उसको हम लोग हाथ से remove करेंगे, तो इसी method को क्या बोलेंगे, hand picking बोलेंगे, can be used to separate slightly larger sized impurities, तो hand picking में क्या होता है, थोड़ा जब बड़ा size का जो impurities वगेरा होता है, तो उसको separate करने के लिए हम लोग hand picking method का यूज़ करते हैं, like piece of dirt, stone वगेरा या फिर husk जो भूसा वगेरा रहता है, फिर wheat rice या फिर pulse का कोई भी husk वगेरा है, ठीक है, उसके बादे the quantity of such impurities is usually not very large, तो जो impurities का quantity होता है, वो ज़्यादा quantity नहीं रहता है, इस case में हम लोग क्या करते हैं, कि hand picking जो method है, separation का उसका हम लोग use करते हैं, hand picking is convenient method of separating substance, तो इस case में hand picking जो होता है, वो एक अच्छा method होता है, separate करने के लिए, इसके बाद आता है second method, threshing, you must have seen bundles of wheat और pedi stalk lying in the field, खेत में क्या चीज़ आता है, bundle में बनाया हो रहता है, धान का और क्या चीज़, धान का और या फिर wheat का, ठीक, harvesting the crop, stalks are dried in the sun, उसके बाद क्या किया जाता है, जब harvest कर दिया जाता है, मतलब काट लिए जाता है grain को, मतलब wheat को या फिर धान को, धान या गेहों को, तो grain is separated from them, उसके क्या होता है, stalk जो उसका डाली होता है, उससे अनासुख्या करते हैं, अलग करते हैं, each stalk has many grain, हर एक stalk में बहुत सरा grain का seed होता है, आटेज्ट होता है, imagine the number of grain seeds in hundred, अगर hundred bundle of stalk, हजारो बंडल में stalk है, तो उसको हम लोग जो की field में है, तो हम लोग कैसे उसको farmer separate करेगा, ठीक, one many pluck mangoes of guava from the trees, हम लोग तो अगर अमरूद वगेरा है, तो उसको असानी से pluck करके separate कर लेते हैं, लेकिन अगर grain को हम लोग प्लक करने लगे, मतलब एक एक करके हटाने लगे, तो बहुत चोटा-चोटा है, बहुत हम लोग का time लेगा, और ये plucking जो है, वो अच्छा method नहीं होगा, ठीक है, would be impossible, यहीं बोल रहा है, how does one separate grain, grain seeds from their stalk, तो grain को हम लोग कैसे separate करेंगे, तो उसका एक method होता है, thresing जिसको बोल दे हैं, तो thresing जो method होता है, used to separate grain from stalk, जो grain है, आनाज, उसका डाली से separate करने का method होता है, वही होता है, thresing, in this process, इस process में क्या करते हैं, stalk को beat किया जाता है, beaten to free grain seeds, उसको मतलब beat किया जाता है, मतलब ऐसे करके, कोई पत्थर उतर में रख के, मार के, beat करके, उसका जो grain होता है, उसको अलग किया जाता है, sometimes, अब कभी कभी क्या किया जाता है, this mixture, sometimes के बाद, sometimes, thresing is done with the help of bullocks, तो bell वगएरा से भी use किया जाता है, और कभी modern threser वगएरा आ गया है, thresing large quantity of grain, machines वगएरा कभी use होता है, अब इसके बाद जो थर्ड में थर्ड है, वो है we knowing, इसके लिए एक activity दिया हुआ है, make a mixture of dry sand with sow dust, उसमें लकडी का dust वगएरा, powder foam में डाल देने के लिए बोल रहा है, सुखा पत्ता वगएरा, keep, keep this mixture on plate और newspaper, इसको plate या फिर कोई newspaper में रखने के लिए बोल रहा है, look at this mixture के फुली, इसको अच्छा से देखने के लिए बोल रहा है, two different components made out easily, are the size of particles of two components similar, क्या दोनों components are size similar है, would it be possible to separate components by head wing, क्या हाथ से हम लोग उसको separate कर पाथ, पाएंगे नहीं न पाएंगे, now take your mixture to an open ground, एक ground में, open ground में जाना है, ठीक, उसके बाद उसको उपर उठा के, rise the platform, put the mixture in a plate or sheet of paper, hold the plate or sheet of paper, containing the mixture at your solder, solder, solder के height में इसे रखके, slightly क्या करना है, दिरे दिरे, उसको गिराना है, solder height tilt the slightly, mixture solid slowly, what happen, क्या होता है, do both the components sand and saw dust, sand और जो, पूआल वगेरा का dust particle है, वो क्या होता है, वो अलग हो जाता है, होता है ना, fall at the same place, same place में नहीं न गिरता है, अलग अलग जोगे गिरता है, क्योंकि हावा के कारण, वो उड़ जाता है, ठीक, is there components that blows away, तो क्या चीज़, जो saw dust है, वो क्या करेगा, blow कर जाएगा, और जो, हम लोग क्या component लिया है, जो grain वागे रहा था, वो, या फिर जो भी component यहाँ पर लिये थे, क्या लिये थे, देख लिज़े, make a dry sand, जो सुखा हुआ sand है, वो अलग हो जाता है, और saw dust अलग हो जाता है, यही बात इसमें बताया गया है, तो यही process को बोलते हैं, this method of separating, components of mixture, renewing, तो यही method जो हम लोग use करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, renewing, renewing कब यूज़ होता है, renewing is used to separate heavier और lighter object, जब कोई object, कोई ज्यादा बजन का object है, कोई हलका object है, उस किसमें लोग renewing का use करते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख लिज़े, renewing का use हो रहा है, धान वगेरा को, धान वगेरा से जो उसका dust particle होता है, उसको हटाने के लिए यूज़ होता है, this method is commonly used by farmers लोग use करता है, lighter husk जो घास फूस वगेरा जो पार्टिकल जो रहता है, उसको मतलब हटाने के लिए, the husk particles are carried away by wind, wind से क्या हो जाता है, उदूर चल जाता है, seed और क्या करता है, नीचे गीर जाता है, near the platform, renewing, the separated husk is used for many purpose, husk का यूज गाय वगेरा को भी खिलाने और भी बहुत सारा purpose से यूज करते हैं, इसके बाद जो next method है, seeding, seeding मतलब इस टाइब से जो चलनी वगेरा लगा कर चालते हैं, देखिए इसको पढ़ते हैं, seeding क्या होता है, sometimes we may wish to prepare a dish, आटा वगेरा का अगर कोईडिस अगर हम लोग प्रिपेर, खाना वगेरा प्रिपेर करना चाहते हैं, we need to remove impurities, जो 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 आटा या फिर फ्लोर लाएं हैं, उसको हम लोग क्या करना होगा, प्योर करना होगा, उसमें जो impurities हैं, उसको remove करना होगा, ब्रान, that may be present in it, what do we do, we use a sieve, तो इसके लिए हम लोग एक sieve का use करते हैं, जो चलनी टाइप का होता है, pour the floor, तो उसमें आटा को रख देते हैं, और sieving allows, sieving से क्या होता है, जो भी fine particle होता है, पतला पतला पास होता है, बाद बागी जो रह जाता है, while the bigger impurities remain on the sieve, वो चलनी में ही रह जाता है, in a floor meal, floor जो आटा का meal वगेरा होता है, like husk के तरह ही stone वगेरा को remove किया जाता है, wheat before grinding, उसको पिछने से पहले, usually a bag full of wheat is poured on a slanting sieve, excellenting sieve चलनी में रखा जाता है, उसके बाद क्या किया जाता है, the sieving removes piece of stone वगेरा का piece को remove करता है, stalk and husk, that may still remain with wheat, जो wheat के साथ रहता है उसको, after threshing, threshing के बाद, threshing और renewing के बाद, you may have noticed similar sieve being used at construction site, जो construction वगेरा का site होता है, जहाँ पर बनाया जाता है, construction की activity होता है, वहाँ भी आप देखे होंगे, to separate pebbles and stones from sand, तो देखे, बालू अगेरा को चालने के लिए use होता है, construction काम होता है, वहाँ पर, fine particle जो sand का होता है, उसको अलग की जाता है, और बड़ा बड़ा जो stone वगेरा होता है, उसको अलग की जाता है, यह आप देखे होंगे कहीं पर construction काम जहाँ पर हो रहा होगा, तो इसके बाद है activity 4, activity 4 क्या बोलता है, एक sieve लाना है, और a small quantity of floor घर में, sieve मतलब वही जो चलनी को बोल रहा है, ठीक, sieve floor separate any impurities in it, तो sieve क्या करता है, जो आटा में जो impurity रहता है, उसको क्या करता है, separate करता है, मतलब अलग करता है, now make a fine powder of chalk piece, chalk का एक powder piece बनाना है, और mix करना है उसको आटा के साथ, can we separate the floor and the powder chalk, क्या chalk का powder का हम लोग अलग कर सकते हैं, नहीं ना कर सकते हैं, sieving is used when components of mixture have different size, तो sieving का हम लोग कब use करेंगे, जब component, जो भी particle ले रहे हैं, उसका size जब अलग अलग रहेगा, या छोटा या बड़ा, ठीक, तो यह हो गया sieving का method, इसके बाद है, sedimentation, decantation और filtration, यह तीन method यह भी important है, हम लोग का exam के point of view से, तो sometimes it may be impossible to separate components of a mixture by winnowing, hand picking, तो winnowing और hand picking से हम लोग बहुत सारा चीज़ को क्या कर सकते हैं, असानी से नहीं अलग कर सकते हैं, for example, for example के लिए देता है, there may be lighter impurities like dust, dust particle, या फिर in rice, जब चावल में रहेगा, या फिर दाल में, how are such impurities separated from rice and pulses before cooking, तो खाने से पहले वह इसा particle हो कैसे, हम लोग remove करेंगे, तो देखे, rice or pulse are usually washed, तो उसको हम लोग खाना बनाने से पहले क्या करते हैं, लेते हैं, when you add water, जब हम लोग उसमें पानी डालते हैं, तो जो dust particle और soil वगेरा होता है, वो क्या होता है, separated हो जाता है, get separated, these impurities go into water, ये कहां चला जाता है, पानी में चला जाता है, which became a little muddy, जो की थोड़ा muddy बन जाता है, मतलब और उसमें mix हो जाता है, now what will sink in the bottom, तो जो rock का particle होगा, कंकड होगेरा, वो सब क्या करेगा, नीचे में sink कर जाएगा, have you seen that vessel is tilted, pour out the dirty water, तो जब गंदा हो जाता है, तो क्या करता है, dirty water को हटा जाता है, तो देखे, when the heavier components in a mixture settles after water, after water is added, the process is called sedimentation, तो जब हम लोग कोई भी container में, पानी को अगर डाल दे रहा है, तो जो heavier component होता है, वो क्या करता है, settle down कर जाता है, नीचे बैठ जाता है, उसी process को बोलते है, sedimentation, इसके बाद है, when water along with the dust is removed, तो देखे, जब dust बगएरा, इसमें पानी में जीतना भी मिट्टी का dust बगएरा था, यह सब इसमें मिक्स हो गया, तो जब उपर का जो उपर में जो पानी है, इसको जब हम लोग ऐसे ही मतलब बीना कोई disturbance के, उसको हटा दे, मतलब remove करते हैं, तो इस ही process को बोलते हैं, decantation, तो देखे, when water along with the dust, dust के साथ is removed, उसको जब हम लोग remove करते हैं, तो यही process को बोलते हैं decantation, इसके बाद है, let us find few mixtures that can be separated through sedimentation and decantation, चलिए हम लोग पता करते हैं कि sedimentation और decantation से क्या क्या चीज़ को हम लोग अलग कर सकते हैं, the same principle is used for separating a mixture of two liquids that do not mix with each other, तो यही principle का हम लोग क्या चीज़ में use करते हैं, separate करने में, अलग करने में, दो कोई liquid का जो की एक दुसरे से mix नहीं होता, जैसे कि for example, oil and water, अगर कहीं पर oil and water है, तो उसको हम लोग असानी से separate कर सकते हैं, इस process से, decantation से, ठीक है, if a mixture of such liquid is allowed to sand for some time, they form two separate layers, अगर हम लोग एक ही mixture में, अगर दो गो liquid जैसे की तेल और पानी को डाल देंगे, तो वो लोग अलग-अलग layer form करता है, the component of that formed on the top layer can be then separated, तूपर का जो layer है, उसको हम लोग अलग कर सकते हैं, let us again consider a mixture, चलिए एक पर फिर से mixture को consider करते हैं, solid and liquid, after preparing tea, तो चाय बनाने के बाद, क्या होता है, after preparing tea, what do you remove the tea lips, तो आप क्या करते हैं, tea lips को क्या करते हैं, remove करते हैं, try decantation, अब इस case में क्या करने के बल रहा है, decantation, try करने के लिए कर रहा है, it helps a little, कुछ तहाद तक help करता है, but do you still get fewer lips, लेकिन इसमें आपको कुछ बहुत पता फिर भी मिलेगा, now pour the tea lips through a stainer, तो tea lips को stainer के help से, क्या करना है, now, क्या बल रहा है, but do you still get few lips, now pour the tea lips through a stainer, इसके बाद है, did the tea lips remains in the stainer, क्या वो tea lips, stainer में ही रहा गया, this process is called filtration, तो जब उसको हम लोग stainer से पास कराएंगे, तो क्या होगा, stainer में रुख जाएगा, stainer मतलब एक टाइप से, जाली टाइप का बोल रहा है, ठीक है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, which method of separating tea lips from, कौन सा method का हम लोग use करेंगे, tea lips को separate करने के लिए, from prepared tea is better decantation और filtration, तो हम लोग decantation का यूज करेंगे, या filtration का, filtration का यूज करेंगे, filtration से असाने से हम लोग क्या हो रहा है, tea lips मिल जा रहा है, let us now consider, चलिए अब हम लोग consider करते हैं, the example of water that we use, water का example जो हम लोग use करते हैं, do all of us at all times get safe water, क्या हम लोग को हर एक time safe water मिलता है पिनने के लिए, नहीं नहीं मिलता है, sometimes water is supplied through tapes, कभी-कभी हम लोग को null से supply होता है, तो वो क्या होता है, muddy होता है, महाँ पर कुछ पार्टिकल सोहल कर रहता है, the water collected from ponds, rivers में also भी muddy, जो तलाव अगिरह से water collect किया जा रहा है, वो भी muddy होगा, especially after rain, rain के बाद क्या होता है, let us see if we can use some method of separation to remove insoluble impurities like soil, चलिए देखते हैं, कुछ-कुछ method अगर हम लोग को मिलेगा, separate करने के लिए, तो collect some muddy water from pond, pond से कुछ muddy water को collect करना है, उसके बाद mix कर देना है, उसको mix some soil, उसमें कुछ soil mix कर देना है, glass में कर गे ठीक है, उसके बाद let it extend for half an hour, आधा गंटा तक उसको इसी छोड़ देना है, बिना कुछ इलाया डुलाया, observe carefully, अब हम लोग observe क्या करेंगे, जो meaty का layer हो क्या करेंगा, नीचे में settle down हो जाएगा, वही बात बता रहा है, उसके बाद what will you call this process, इसको आप क्या बोलिएगा, इस process को, इसको बोलेंगा अब लोग sedimentation, का एक sediments particle क्या हो रहा है नीचे, settle down कर रहा है, तो इसमें देखिए, now slightly tilt the glass without disturbing, अब उसको बीना disturb के, दिरे दिरे glass को tilt करके, क्या करने बोल रहा है, नीचे उसको दूसरा container में ले लेने बोल रहा है, another glass, ठीक, let us the water form to the top flow into the another glass, what you will call this process, इसको बोलेंगे हम लोग, decantation बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि जब sedimentation हो गया, तो जो उपर का जो पानी है, उसको अलग करने का process क्या होता है, decantation, उसके बाद है, is the water in the second glass, still muddy, क्या second glass का water, muddy है, brown in color, now filter it, अब इसको क्या करने में बोल रहा है, filter करने के लिए, did the tea stanner works, क्या चाय का, जो stanner है, वो बाद किया, let us try, अगर हम लोग ट्राई करते हैं, filtering the water through a piece of cloth, अगर एक कपड़ा का use करते हैं, in piece of cloth, small holes और pores, remains in between, तो उसमें क्या होता है, छोटा-छोटा hole होता है, the oven thread, these pores in a cloth can be used as filter, तो इस कपड़ा का, हम लोग क्या ची के लिए, रूब में use कर सकते हैं, filter के रूब में, if the water is still muddy, अगर हम लोग को water, फिर भी muddy मिलता है, मतलब, mud वाला मतलब, मिटी मिला हुआ, can be separated by filter, that has even, तो उसके, उसके लिए, हम लोग क्या use कर सकते हैं, उस filter के use कर सकते हैं, जिसमें और छोटा-छोटा छेद होता है, filter paper, एक टाइप का वाइसा है, जो इसमें बहुत छोटा-छोटा छेद होता है, वो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, filter करने में, figure 5.9 में दिखाया गया है, step involves in using filter paper, filter paper को कैसी यूज करते हो, यह बता गया, filter paper को fold पहले किया जाता है, filter paper कहीं चाहता है, इस type कर आता है, ठीक है तो उसको क्या करने किया जाताए, funnel के save में, kon ke save में fold किया जाता है, सटीक, यहाँ मतलब, kon ke save में fold किया जाता है, फिर इसको funnel में रख दिया जाता है उसके बाद उपर में जो impurities रखता है उसको रख दिया जाता है वही बात बताया होगा fixed onto a funnel the mixture is then poured filter पेपने में जो भी mixture को filter करने उसको रख देंगे solid particles in the mixture do not pass through it and remain on the filter तो इसमें filter में ही रह जाता है solid particle है या फिर impurities है fruits and vegetable juice are usually filter before drinking तो फल वगेरा हो गया या फिर कोई vegetable का juice है उसको हम लोग क्या करते है पीने से पहले क्या करते है filter कर लेते हैं जिससे की seed वगेरा और solid particle ना आया the method of filtration is also used in the process of preparing cottage cheese जब लोग पनीर वगेरा बनाते हैं तो जब दूद फट जाता है तो क्या करते हैं कपड़ा वगेरा से उसको क्या करते है filter करते हैं you might have seen that making पनीर पनीर बनाती हुए आप घर में देखे होंगे lemon juice जब add की कर दिया जाता है boil करके this give mixture of particles of solid पनीर और liquid का particle देता है तो उससे क्या करते है पनीर को अलग कर दिया जाता है वही बात बताया गया है अब देखिए next process है evaporation evaporation अब क्या होता है तो सबसे पहले एक activity कर लेना है activity क्या है heat a beaker containing some water एक beaker मतलब गिलास को heat करना है जिसमें की क्या हो water है allow the water to boil पानी को एलाव करना है जब तक वह boil हो जाए heating would would the water turns into steam तो इसमें क्या होगा water जो है steam का form लेने लगगा मतलब water vapor बनके उपर disappear होने लगगा and disappear completely उसको completely disappear होने दो now add two spoons of salt to the water अब इसमें क्या करने के लिए बोल रहा है दूसरा गिलास में and stir it well और उसको पूरा अच्छा से mix करने के लिए बोल रहा है तो हम लोग क्या हम बलेंगे कि उसमें कोई color का change नहीं हुआ can you see any salt और उसमें नमक भी नहीं दिखेगा after stirring जब उसको mix हो गया उसको जब heat करेंगे और पूरा evaporate करवाएंगे तो हम लोग को क्या बचेगा जो नमक हम लोग उसमें mix किये थे वो evaporate नहीं होगा वो यहीं पर यहाँ पर remain रह जाएगा वहीं बात बताना चाहता है तो in this activity we use the process of evaporation evaporation से हम लोग क्या किये पानी में जो salt dissolved था उसको अलग कर दिये ठीक है तो यही process को बोलते हैं हम लोग this process of conversion of water water को water vapor में convert करने का जो process होता है उसको बोलते है evaporation the process of evaporation takes place continuously wherever water is present तो जहाँ भी पानी present होता है वहाँ पे evaporation का process continuously होते रहता है where do you think salt comes from तो नमक कहा चाता है नमक sea water चाता है sea water क्या करा जाता है evaporate किया करा जाता है जब evaporate होता है तो हम लोग को क्या मिलता है नमक sea water contains many salt बहुत सारा salt mix होता है one of these salt is common salt इसी में से common salt आता है ठीक when sea water is allowed to extend shallow pits जब कोई flat surface में इसको एलाव कर दिया जाता है जमा करके evaporate करने के लिए तो क्या होता है water gets heated by sunlight से heat हो जाता है slowly turn हो जाता है water vapor में through evaporation in a few days कुछ दिन में क्या होता है evaporate पूरा पूरी हो जाता है completely और solid salt हम लोग को बच जाता है the common salt is then obtained from this mixer और इससे हम लोग को common salt मिल जाता है further purification और इसको आगे purify करके हम लोग को मिल जाता है इसके बाद है use of more than one method of separation एक से ज्यादा method of separation का use करना ठीक कैसे use करेंगे इस topic में हम लोग पढ़ेंगे we have studied some method for separation of substance from their mixture हम लोग बहुत सारा method के बारे में पढ़ चुके है often one method is not sufficient to separate the different substance एक method ठीक्या होता है बहुत सारा substance separate नहीं होता है तो उसमें क्या करते है एक से ज्यादा method का भी use करते है in such situation we need to use more than one method एक से ज्यादा method का हम लोग use करते है तो उसी का example है इस activity में take a mixture of sand and salt क्या लेना है बालू और नमक का mixture लेना है how will we separate these हम लोग इसको अलग कई से करेंगे we'll already so that hand picking would not be practical method hand picking some लोग इसको separate नहीं कर सकते हैं इसको क्या करेंगे keep this mixer in a beaker इसको एक ग्लास में रखना है and add some water उसमें कुछ पानी डालना है to eat leave the beaker aside for some time इसको कुछ सिदर के लिए इसी रनने देते हैं do you see the sand settling down at the bottom तो क्या करेंगा sand जो है नीचे settle down हो गया the sand can be separated by decantation को हम लोग क्या कर सकते है decantation से क्या करेंगगे जो settle down हो गया उपर जिसी की यह glass है जिलास में क्या हो गया नमक है नमक पानी और sand का पार्टीकल है तो इसमें क्या होगा sand जो है निचे यहाँ पर sand जम जाएगा ठेक तो decantation से क्या करेंगे दूसरा glass में वो उपर का जो जितम भी liquid है इसको रख देंगे तो लोगो क्या मिलेगा एक liquid मिलेगा जहाँ पर salt और water हो decantation self से वही बता रहा है decantation या फिर filtration what do the decanted liquid contain decanted liquid में क्या रहेगा नमक और पानी रहेगा do you think this is water contains the salt तो यह क्या है water और जिसमें की salt है which was there in the mixture जो की mixture में था beginning में ठीक अब हम लोग क्या करेंगे now separate the salt and water from the decanted liquid जो decanted की यह liquid उससे क्या करेंगे हम लोग water water और salt को अलग करेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे liquid in kettle and close its leaves heat the kettle for some time तो अब इसको क्या करेंगे एक यहाँ पर एक container लेंगे और वहाँ पर क्या करेंगे heat करने लगेंगे heat करेंगे तो क्या होगा evaporation होगा ठीक तो देखी इस टाइप से experiment को करना है जिसे कि इसमें अगर salt और water रखेंगे इसको क्या करा रहा है इसको क्या करा रहा है इसको यहाँ पर बच जाएगा और यहाँ पर चाहा है यहाँ पर पूरा बताएगा अभी देखिए तो देखिए यहाँ पर notice steam coming out from spot out of cattle तो steam जो coming आ रहा होगा उसके लिए अब क्या करेंगे एक metal प्लेट लेंगे और उसमें उसके उपर में क्या रखेंगे कुछ आइस को रखेंगे बरफ को hold the plate just above the spot of cattle जहां से बहां फारा होगा केटल का जो छेध है वहां से पर क्या रखेंगे उससे जो हम लोग क्या लिए लिए है metal प्लेट लिए हैं उसको रखेंगे और उसके उपर में आइस रहेगा सोन इन फिगर 5.13 में दिखाया गया है तो आप क्या अबजर्ब किजिएगा जो भी वाटर वेपर है वो क्या हो जागा है कंडेंस होके फिर से वाटर में चेंग होने लेगा वें देखेंगे जब मेटल प्लेट का कंटेक्ट में आ जाता है तो वो क्या हो ज तो वाटर ड्रॉब्स जो हम लोग अबसर्ब करते हैं फोलिंग फ्रोंग फ्रोंडव जो प्लेट से गिरता ह sorry wole burnt to condensation वह किसे कारण हो रहा था वाटर बेपर को लिक्वीट में convert करने का जो process होता है उसी को चेंब बोलते हैं Condensation तो यह important है इसको याद कर लिजेगा D uniformly Condensation का process क्या होता है Liquid को वाटर बेपर में convert करने का process ही Condensation होता है अब देखें आप क्या बोल रहा है did you ever see water drops in condensed under plate that have been used to cover vessels containing milk that has just been boiled तो क्या आप observe करते हैं कभी अगर हम लोग milk अगर आग बोईल कर लेते हैं तो उपर में जो ढखकन रहते हैं क्या water droplets आता है तो वो condensed हो जाता है after all water has evaporated what is left behind the kettle तो kettle जो है उसमें क्या ची बचेगा जब पूरा water evaporate हो जाएगा तो हम आपको बता है salt बचे का वही बात है we have thus separated salt and sand and water तो हम लोग क्या किये salt को भी अलग कर लिए sand को भी और water को भी using the process अब इसमें कौन को सा process का use किये सबसे पहले decantation करके किये थे उसके बाद क्या किये filtration का use किये फिर evaporation का और last में condensation का अब पहली face the problem पहली को फिर कुछ problem आता है देखिए while recovering salt mixed with sand C has mixed a packet of salt in a small अब वो क्या की है एक packet of salt को in a small small amount of sand छोटा सा amount का sand में वो mix कर दिये है C then try to the method suggesting in the activity तब इस case में आप method suggest कीजिए अगर salt बहुँच जादा है ठीक है और sand का particle अगर बड़ा बड़ा होगा तो हम लोग क्या कर सकते है जो sieving होता है method वो भी use कर सकते है और we recover the salt C found however that C could recover only a small part of the salt that hand taken हाथ से कुछ बहुत ही निकाल ली तो इसको आप suggest कीजिए ठीक है उसके बाद can water dissolve any amount of substance क्या पानी कोई भी substance का कितना भी amount को dissolve कर सकता है इसके बारे में इसमें पढ़ना है लोग अभी पढ़ेंगे ठीक चलिए देखते हैं तो देखिए can water dissolve any amount of a substance in chapter 4 हम लोग chapter 4 में क्या पढ़े थे that many substance dissolve in water पानी में बहुँ सारा substance dissolve होता है जो कि एक solution का formation करता है solution किसको बोलते है जब कोई भी liquid में एक से ज़्यादा substance dissolve होता है we say that these substances are soluble in water तो अगर dissolve हो रहा है तो इसको क्या बोलेंगे soluble बोलेंगे ठीक है what will happen if we go adding more and more अगर हम लोग कोई solution लिये है इसमें नमक डाल लिये dissolve होगा और नमक दे रहा है और नमक दे रहा है तो कितना तक वो dissolve होगा this substance to fix quantity तो उन लोग क्या करेगा more and more this substance to a fixed quantity पानी उतना ही लिये है और बहुत ज्यादा एड करते जा रहा है तो इसके लिए एक activity दिया है activity समलोग इस topic को समझने कोशिस करेंगे you will need a beaker and a tumbler एक beaker लेना है और एक tumbler लेना है गिलास लेना है ठीक है और spoon एक चमच लेना है salt लेना है और water लेना है half cup water बीकर में डालना है गिलास में ठीक add one teaspoon of salt एक चमच नमक डालना है और उसको अच्छे से मिलाना है stir it well until the salt dissolved completely जब तक जो नमक है वो completely dissolved नहीं करता है उसको stir करने वो के लिए बोल रहा है mix करने ती अगेन फिर और नमक डालने के लिए बोल रहा है go adding ऐसी डालते जाब डालते जाब बोल रहा है after adding few spoons कुछ चमच डालने के बाद क्या करेगा क्या होगा जो नमक है वो नीचे में settle down करेगा और dissolve नहीं होगा यही बात बता रहा है if yes अगर आइसा होता है अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब क्या है कि मतलब अगर settle down हो जा रहा है नमक तो इसमें और हम लोग salt को dissolve नहीं कर सकते है इसका मतलब क्या है कि जो solution है वो क्या हो गया है saturated here is the hint to what might have gone wrong इसमें क्या क्या गलत हुआ when पहली tried to recover large quantity of salt mixed with sand जब पहली कोशिश कर रही थी बहुँ ज़्यादा sand जब था salt mixed था sand perhaps the quantity of salt was much more salt का quantity क्या था बहुँ ज़्यादा था required to form a saturated solution ज़के कारण saturated solution नहीं फोर्म कर पा रहा था the undisolved salt जो salt undisolved था dissolve नहीं हुआ था would have remained mixed with the sand वो क्या हो गया sand के साथ mix हो गया था she could solve the problem using large quantity of water तो इस problem को solve करने के लिए हम लोग क्या करना होगा ज़्यादा quantity में पानी को use करना होगा suppose she did not have sufficient quantity of water अगर इसके पास उतना ज़्यादा पानी नहीं है at the salt mixture is there any some way क्या और कोई तरीका है water could be made to dissolve इसको dissolve कराया जा सकता है salt before the solution get saturated तो इसको एक activity से फिर समझाया गया है कैसे हम लोग करेंगे take some water in a beaker एक glass में पानी लेना है और उसको mix कर देना है salt को until it cannot dissolve any more salt तब तक dissolve करते जाना है जब तक solution क्या हो जाएगा saturated हो जाएगा saturated नहीं हो जाता है solution तब तक हम लोग को क्या करना है उसको dissolve करते रहना है solution this gives you a saturated solution of salt and water तो यह हम लोग क्या मिला इस से saturated solution नमक और पानी का now add a small quantity of salt to this saturated solution अब इसमें कुछ चोटा quantity में salt पो डालने को के लिए बोल रहा है और उसको heat करने के लिए and heat it what do you find तो आपको क्या पता जलता है what happens to the undissolved salt जो undissolved salt था उसको क्या हुआ in the bottom of the beaker जो beaker के bottom में था वो क्या हुआ does it dissolve now क्या वो dissolve हो गया तो जब हम लोग उसको heat देंगे तो वो क्या होगा dissolve हो जाएगा और पुरगाया बोजाएगा if yes can some salt be dissolve in this solution by heating तो हम लोग क्या कर सकते है heat करके भी कुछ हद तक और ज़्यादा मतलब dissolve कर सकते है saturated solution में let us let this hot solution cools up जब यह ठंडा हो जाएगा does the salt appear to settle down in the bottom keep again क्या वो salt फी ठंडा होके वापस आ गया this activity suggests that larger quantity of salt can be dissolve तो वो क्या होगा वो आपस नहीं आएगा और मतलब पुरा dissolve रहेगा तो हम लोग थोड़ा बहुत और ज़्यादा quantity में salt को dissolve कर सकते है इस method से heating के use करके ठेक है इसके बाद देखे does the water dissolve equal amount of different soluble substance क्या अलग-अलग substance को मतलब equal amount में ही dissolve करता है या फिर अलग-अलग amount में activity 10 लिया हुआ है दो glass लेना है और उसमें half-half पानी डालना है ठेक each of them add a teaspoon of salt एक-एक teaspoon एक-एक चमच नमक देना है एक glass में and stir the salt salt को पुरा मिला देना है dissolves go on adding salt अब उसमें नमक डालते जाओ एक-एक चमच at a time till the solution saturated जब तक वो saturation saturated नहीं हो जाता है record the number of spoon केतना चमच नमक डाला इसको तुम record करो उसके बाद वही काम करना है दूसरा जिसके साथ now repeat the same activity with sugar chini के साथ करो और repeat करो केतना teaspoon इसमें लगता है उसको देखो ठीक है what do you notice इसे आपको क्या पता चलेगा do you find water dissolves different substance in different amount तो अलग-अलग substance को water जो है अलग-अलग quantity में dissolve करता है यही चीज हमको पता चला तो इसमें केतना चमच मान लेते हैं इसमें 8 चमच लगा और इसमें 6 ही चमच में completely saturated बन गया इसे मान ले रहा है ठीक है तो we have discussed a few methods हम लोग बहुत सरा method इसमें क्या पड़े separate करने का some of the methods of separating presented in the chapter are also used in science laboratory बहुत सरा method का use किया आता है separate करने के लिए science का जो lab आप जब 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 गए school में तो वहाँ पर देखिएगा we also learned that solution is prepared by dissolving a substance in a liquid कोई भी solution को prepared करने के लिका करते हैं कोई भी liquid में कोई substance को dissolve करते हैं solution is set to be saturated अगर हम लोग कोई भी solution को saturated कब बोलेंगे जब वहाँ और कोई भी solute particle को dissolve नहीं कर पाएंगे उस case कम लोग बोलेंगे saturated solution if it cannot dissolve more of the substance in it अगर अगर अब ज़्यादा substance को dissolve नहीं कर सकता है तो उसको saturated बोलेंगे तो लोग यह सब process के बारे में जाने थे ठीक है summary है इसका hand picking, winnowing, sieving, sedimentation, decantation और filtration यह सब method है separate करने का अलग-अलग substance को उनलोग का mixture से तो यही पे आपका आज का यह chapter का end होता है उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छे से समझना है होगा तो अगर अच्छा लगा तो support कीजे थोड़ा आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद